अश्राम ऐकोम थे चैनल आज हम डिस्कस करेंगे रिवर ट्रेनिक श्रॉक्टेर के बारे में लेकिन रिवर क्रेश त्रेनिक को तफूसीर से डिसकस करने से पहले मैं आपको देखा होगा कि डिस्रिक्ट चित्राल में मुक्तलिफ के रिवर्स आफ दियर हैड्रालिक बीहवियर आपको मिलेंगे मिलें वर्साइज इतल समय यहां इतल अगर कारी 원 आपको मिलें ayamad movement kep बीवर्स आफ दियुक्त है के दिस्रिक्ट चित्राल में आजने the same अगर आफ जाएंगे एक्जेकली गाहंसे शोगते है इस शोगता है ऊको में रिव्रत के सोगता आपके रिवर की विलास्टी होती है और इस रिवर की विलास्टी की वज़ा से वहां पे बड़े बड़े किसम के बॉल्डर उसके अंदर आपको तेरते हुए नजर आएंगे और यह जो घ्रीडियंट और यह जो घ्रीडियंट है यह घर 200 फूट पर आपको जाकर एक विलास्ट की दॉप मिलेगा। पिर उसके बाद अब थोड़े से जब नीचे आ जाएंगे, यू इल गेट सब मॉंटेनियस रीच सब्पॉंटेनस रीच में इिसकी पानी रिवर्टी होती है ठोड़ी कम होती है रफतार इसकी कम होती है स्क्रीमद 15 वोट 2019 के इसाब से इसकी रफटार होती है और इसकी लंगिविगर्टीजमिया ऊप होती है आपको एक धव्म सुट अगर आप बलच में अगर आप देखेंगे बलच के साथ में जाके देखेंगे तो इस अलुवियल रीज में होता ये है कि आपको फलट प्लेंस नजर आ जाएंगे इसके राइट बैंक और लेफ्ट बैंक में आपको फलट के लेंस नजर आ जाएंगे और इन केस अफ़ हाई फलटिंग और आवर टॉपिंग ये जो बैंक होते हैं ये उसमें चले जाते हैं उसमें फलट के उसमें आ जाते हैं तो अकसर इवन रिवेर ट्रेंडिंग स्ट्रक या विदर वो डैवरिजन स्ट्रक्शर्स ना बगाईड बैंक्स है या विदर वो कोई गाहट बैंक्स है जो भी हैं आपको नजर आ जाएंगे लकिन जरूरी नहीं यह सिर्फ बलच के अरिया में हो यह मलब अगर आप यारपन की तरफ जाएंगे अगर विद्ट आपको यह इस ने जो पिसके स्टेज है इस अलुवियन में पिर इसके आप को फिर दो तीन टाइप के पिर नजर आएँगे इसमें इसमें यू इसमें ऐीड हुन locked आnda अलुवियर इसमेर आपनल आरा होता है इसमें आके तो जाल मीनडर डाल फिर्जल को आरा ही एसमें एक तो मल्बा आप आपने साथ लेके आए अपूस्पेंशन लेकर आजाता है लो आशा ने साथ बतरों तो थम्हेजाना मिद्च के असका संपाढममे क्थी विल्शो पींडरी तो युहों थो एक्स्माटली दोए और फिर पर मैंडरी में यह होता है कर भो नर्य आए अपको नगाने में नगाने लेधिन से पर खैर मैंडरी में में यह है कि म्चुर्ण WRESEर्श की फूलो इस तरव है इरपोट की तरव रूडा़ी की कभी उदर मलब जिल की तरफ आपको नजर आएगी और फिर बीच में मुख्तलिफ खुजू के एकस बोस भी बने हुए नजर आएगे और वहां पे लोग शिकार के लिए भी मुख्तलिफ खुजू के उन्हों ने वह बनाए हुए होते हैं तो यह असर में इस रिवर की एक वह है एक ऐसा स्टेज है जिसमें यह चीजें आपको नजर आ रही होती है और इसमें मुख्तलिफ खुजू के रिवर एसका आपको नजर आ जाएंगे तो फिर उसका जो लास स्टेज होता है फिर यह जब नीचे जाके फिर फाइनल स्टेज जब यह किसी ऑशियन में चला जाता है उस पॉइंट पर यह उसका डेल्टाइक स्टेज होता है तो यह चीज़ें थोड़ी बहुत बहुत डिसकस करने का बैसिक मकसद यह है कि हम अपने फ्यूजर लेक्शर जो भी आ जाएंगे फ्यूजर में वह असलमें रिवर ट्रेनिंग स्ट्रक्चर के बारे में हैं स्ट्रक्चर में होता यह है कि मुझा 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 इसमें यह है कि अब इसमें जगे के हिसाब से सिचुएशन के हिसाब से असर चीज जो मेटर कर रहा है उस रिवेर की मर्फोलिजी को समझना बहुत ज्यादा इंपोर्टन है कि वहां के कौन सा स्ट्रक्चिर हम बनाएं ताकि उससे पैसा जो पैसा उदर लग रहा है वह भी म अब यह जो स्पर्चिर हम उनके ठाइप स्पर्स के मुटारिफ जो हो है वो चिजन डिसक्स करेंगे बट इस लेक्शर विद बूली इस स्पर्स और इस में पॉंक्शन अब यह जो स्पर होते हैं यह रिवर फ्लो के पर्पेंडिकुलर में बनाएं जाते हैं और यह रिवर बैंक से एक्स्पेसिफिक लेंग तक चले जाते हैं अब आ dolोई came सैंसे एक्योए, वंग जे यह जिएर अजयए, थिस लीए रिववर फ्लो ओ C हो र। ऑ्य हो फ्लो और यह रह री रह रिवर बनाए更 passive this like this and this is the total right away of the river total width of the river so these structures this structure constructed here is the groinal spur and these are the banks these are the banks so the main function of spur now so the main function of spur is to reduce the concentration of flow at the point of attack so let me remove this here even if this is like s kind of river here this is a river here so if the flow of river is like this and this is the point of attack here here of course here a kind of erosion will take place and here a kind of silting will take place silting will take place so in order to protect this point you know uh spurs are constructed up this point ko protect kerne ke liye spur bana jata or wo kaise bana jata we would be discussing that in our coming uh lectures on this is in chizo ko discuss karengi ki wo uh reflecting spat hengi liye spur ho ga yeah uh divergin spur ho ga yeah defining spur whatever the kind of spur is there or this case up this case bade mikä LINDA main function creating こちら is where silting area by reducing the flow अब यहां पर silting area जो silting जो area बनेगा यहां पर silting पोकर्स बनेगे तो यहां पर silting शुरू होगी तो यहां पर फिर flow जो है flow would be reduced जब flow इसकी reduce हो जाएगी तो यहां पर automatically a kind of land will be created here अब इसका जो तीसरा main function है that is protecting the banks by keeping the flow away from the banks and the river here let me explain it here this is your river and you are either you are going to construct as a spur exactly perpendicular to the river flow or you are going to construct a spur inclined with the upstream or you are going to construct a spur here here, inclined with the downstream, and this one is exactly perpendicular with the flow, exactly perpendicular, this is the notation of perpendicular here, so we will be discussing and covering all these, you know, spars here, so protecting the banks by keeping the flow away from the banks, so these are the banks, ये रिवर के बेंक्स हैं, अब इन रिवर बेंक्स को किस तरा प्रोटे करेंगे, और इसमें सबसे माद फीसिबल सबस्पार कौन सा है, ताकि ये वाला बेंक्स भी और ये वाला बेंक्स भी मादब उसके रिवर करेंट के जो रिवर फ्लो वो है, रिवर फ्लो की वज़े से जो इरोट करती है, इसके बेंक्स को, वो किस तरा प्रोटेक्ट हो जाएं, हम दिसक्स करेंगे कि इन तीनों में से कौन सा वाला ज्यादा बेटर है, ताकि ये वाला अप्स्ट्रीम वाला भी और डाउन स्ट्रीम वाला भी उससे बेंक्स जो हैं, वो इरोजिन से बच जाएं, ताकि ये वाला अप्स्ट्रीम वाला भी उससे बेंक्स जो हैं, वो इर झाल झाल